केला दूध खाने से क्या बढ़ता है? पंद्रह क्वीज। हेलो दोस्तों, मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं क्वीज इनपुट यूट्यूब चैनल, सामान्य ज्ञान का नंबर वन चैनल। चलिए शुरू करते हैं। सवाल एक, निम्नलिखित में से किस जड़ी बूटी का उपयोग पूजा के साथ साथ खाना पकाने में भी किया जाता है? आपके ऑप्शन है तुलसी, टकसाल, अश्वगंधा, अजवाइन। आपका सही जवाब होगा तुलसी। सवाल दो, इनमें से कौन भारतीय चपटी रोटी नहीं है? आपके ऑप्शन है कुलचा, चपाती, पराठा, मत्जो। आपका सही जवाब होगा मत्जो। सवाल तीन, एक रोटी में ऐसा क्या है कि हम इसे अपने दैनिक आहार में शामिल करते हैं? आपके ऑप्शन है ए, इसमें अधिक कार्बोहाइड्रेट होते हैं, बी, इसमें अधिक विटामिन और खनिज होते हैं, सी, इसमें प्राकृतिक शर्करा होती है, डी, यह सब्स के लिए एक साइड डिश के रूप में कार्य करता है। आपका सही जवाब होगा इसमें अधिक विटामिन और खनिज होते हैं। सवाल चार, मूंगफली खाने से शरीर में क्या तेजी से बढ़ता है? आपके ऑप्शन है वजन, ताकत, याददाश्त, लंबाई। आपका सही जवाब होगा ताकत। सवाल पाँच, किस फल में छिलका और बीज दोनों नहीं पाया जाता है? आपके ऑप्शन है आम, केला, शहतूत, जामुन। आपका सही जवाब होगा शहतूत। दोस्तों, क्या आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं? अगर हाँ तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाए विजिट करिए, आपको जरूर पसंद आएगा। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, बेल नोटिफिकेशन ऑन जरूर करें। सवाल छह, विश्व का सबसे मेहनती जीव कौन सा है? आपके ऑप्शन है चींटी, हाथी, जिराफ, बैल। आपका सही जवाब होगा चींटी। सवाल सात, माइक का आविष्कार कब हुआ था? आपके ऑप्शन है अठारह सौ उन्यासी, उन्नीस सौ सैंतालीस, अठारह सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ बयालीस। आपका सही जवाब होगा अठारह सौ सतहत्तर में एमिली बर्लिनर ने किया था। दोस्तों, आपको माइक लेना हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। सवाल आठ, मरने के बाद इंसान का दिमाग कितने समय तक जीवित रहता है? आपके ऑप्शन है दस मिनट तक, बीस मिनट तक, पाँच मिनट तक, चौबीस मिनट तक।
आपका सही जवाब होगा 10 मिनट तक। सवाल नौ, अंगूर की खेती के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शन है नासिक, दिल्ली, कानपुर, अहमदाबाद। आपका सही जवाब होगा नासिक। सवाल दस, कोका कोला किस देश की कंपनी है? आपके ऑप्शन है भारत की, चीन की, जापान की, अमेरिका की। आपका सही जवाब होगा अमेरिका की। सवाल ग्यारह, काजू महंगे क्यों होते हैं? आपके ऑप्शन है वे दुर्लभ हैं, काजू निकालने की प्रक्रिया कठिन है, वे भारत में नहीं बने हैं, इन्हें ढूंढना कठिन होता है। आपका सही जवाब होगा काजू निकालने की प्रक्रिया कठिन है। सवाल बारह, अनानास का एक पौधा कितने अनानास पैदा करता है? आपके ऑप्शन है दस, बीस, पाँच, एक। आपका सही जवाब होगा सिर्फ एक। सवाल तेरह, उत्तर भारत की रसोई में सबसे अधिक प्रयोग होने वाला तेल कौन सा है? आपके ऑप्शन है नारियल का तेल, मूंगफली का तेल, सूरजमुखी का तेल, सरसों का तेल। आपका सही जवाब होगा सरसों का तेल। सवाल चौदह, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट प्रदान नहीं करता है? आपके ऑप्शन है मक्खन, पनीर, पालक, मछली। आपका सही जवाब होगा मछली। सवाल पंद्रह, dudh kela khane se kya badhta है? आपके ऑप्शन है दिमाग, ताकत, लंबाई, वजन। आपका सही जवाब होगा ताकत। केला और दूध के सेवन से शरीर को ताकत मिलती है और आपको हष्ट-पुष्ट बनाते हैं। रोजाना सुबह नाश्ते में केला और दूध का सेवन करना चाहिए। इसकी वजह से भूख जल्दी नहीं लगती है और आपका पेट भरा रहता है। केला और दूध एक साथ खाने से शरीर में प्रोटीन, विटामिन, फाइबर और मिनरल की भरपूर मात्रा मिलती है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन जरूर करें। धन्यवाद।